Hello everyone, welcome back to your own channel Study World of Vidya. और आज के इस वीडियो में हम लोग जो मध्य प्रदेश जेल प्रहरी का एग्ज़ाम हुआ है 19 दिसंबर को, यानी कि आज सेकंड शिफ्ट का, उसका एनालिसिस करने वाले हैं कि आप लोगों के एग्ज़ाम में कौन से पोर्शन से कितने क्वेश्चंस आए हैं। मेरे पास कुछ क्वेश्चंस भी हैं, उन क्वेश्चंस को हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आपके किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस बने थे। यहाँ पर जो हिंदी है, हिंदी के रस से आप लोगों के एक क्वेश्चन बना था और अलंकार से एक और दो क्वेश्चन बने थे, समास से भी क्वेश्चन बने थे, संधि, उपसर्ग और प्रत्यय, इन टॉपिक से आप लोगों के क्वेश्चंस बने थे। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं इंग्लिश। इंग्लिश में आप लोगों के जो टॉपिक आए थे वो आए थे प्रीपोजिशन, आर्टिकल, स्पेलिंग एरर पूछा था कि आपकी कौन सी स्पेलिंग सही है। एंटोनियम सिनोनियम भी आए थे, मॉडल वर्ब्स भी आई थी और कंजक्शन से भी क्वेश्चंस बने थे। और यहाँ पर सेंटेंस अरेंजमेंट भी आया था, नाउन और प्रोनाउन से भी क्वेश्चन बने थे। इन सभी टॉपिक से आपके एक या दो क्वेश्चंस बने थे। यहाँ पर करंट अफेयर्स के बारे में जान लेते हैं। तो करंट अफेयर्स जो आपका फर्स्ट शिफ्ट में आया था उसमें सात से आठ क्वेश्चन आए थे और सेकंड शिफ्ट में पाँच से छः क्वेश्चंस बने थे। अब यहाँ मेरे पास कुछ क्वेश्चंस हैं, उनको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है और यह वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया था और इसका क्षेत्रफल चार सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 में किसको दिया गया है? तो ये रोहित शर्मा को दिया गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा रोहित शर्मा। और कुछ क्वेश्चंस ऑप्शन पर भी डिपेंड करते हैं, क्योंकि मेरे पास जो क्वेश्चंस आते हैं उनमें ऑप्शंस नहीं होते, क्योंकि स्टूडेंट ऑप्शंस को याद नहीं रख पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि भारतीय मसाला अनुसंधान किस राज्य में स्थित है? तो भारतीय मसाला अनुसंधान संस्थान भारत का एक स्वायत्त अनुसंधान संस्थान है जो मसालों से प्रसिद्ध अनुसंधान में संलग्न है और इसका जो मुख्यालय है वह केरल के कोझिकोड में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि मकई महोत्सव कहाँ हुआ था? तो मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में देश का पहला मकई महोत्सव आयोजित किया गया था और यह त्योहार एक तरह का अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम था और मध्य प्रदेश भारत के सबसे बड़े मकई उत्पादन राज्यों में से एक है, इसीलिए मकई जो महोत्सव था वह मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था कि लोहा क्या है। एक और क्वेश्चन आया था कि नमामि गंगे परियोजना की शुरुआत कब की गई थी? तो यह केंद्र सरकार की योजना है जिसे वर्ष 2014 में शुरू किया गया था और सरकार द्वारा इस परियोजना की शुरुआत गंगा नदी के प्रदूषण को कम करने तथा गंगा नदी को पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से की गई थी और इस योजना का क्रियान्वयन केंद्रीय जल संसाधन, नदी विकास और गंगा कार्यकल्प मंत्रालय द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि अजय अरोरा किस खेल से संबंधित हैं? तो अजय अरोरा हॉकी खेल से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि खेल नीति की शुरुआत कब हुई थी? तो खेल नीति की शुरुआत सन 2012 में हुई थी। हो सकता है इस क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ी सी डिफर हो, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि ये एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या था। यहाँ पर हिमालय का पर्यायवाची भी पूछा गया था और आकाश के भी पर्यायवाची पूछे गए थे। और यहाँ पर एक और क्वेश्चन था कि हीरा किस प्रकार की धातु है। एक और यहाँ पर क्वेश्चन था कि लवी महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। यहाँ पर मुझे सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस मिले थे। अगर आप लोगों को और क्वेश्चंस पता हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और आप लोग हिंदी में आप लोगों के लिए जो टॉपिक्स मैंने बताए थे वो टॉपिक्स आप लोग ज़रूर अच्छे से प्रिपेयर कर लें और इंग्लिश में भी जो भी टॉपिक्स बताए थे उसे अच्छे से प्रिपेयर कर लें। और करंट अफेयर्स में आप लोगों के सात से आठ क्वेश्चन बन ही रहे हैं और मैथ्स में आप लोगों का एडवांस्ड मैथ आ रहा है। यहाँ पर आप लोगों का वीडियो फिनिश होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के इम्पोर्टेंट वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ। Thanks for watching the video.